हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल INDIAN DISHES पर। मैं प्रीतू आज आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मियों के मौसम में आपको दिन भर तरोताज़ा रखने वाली ड्रिंक। इसकी गार्निशिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक बर्तन में ले रही हूँ 6 टीस्पून सौंफ। इसी में ऐड कर रही हूँ मैं 10 से 12 काली मिर्च के दाने। इसी में ऐड करूँगी मैं दालचीनी। इसी में ऐड कर रही हूँ मैं पोस्ता दाना 2 टीस्पून और हरी इलायची। मैंने यहाँ 10 हरी इलायची ली है। इन सारी चीज़ों को मैं रोस्ट कर लूँगी। यहाँ पर मैं फ्लेम को मीडियम रख रही हूँ। ये देखिए सारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी है। एक तो इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो गया और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। ये रोस्ट होने की पहचान है। तो इसे मैं ठंडा होने दूँगी। दूसरी साइड है यहाँ पर मैंने फिर से एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने लिए हैं 5 टीस्पून खरबूजे के बीज। उसी में डाल रही हूँ मैं 25 से 30 बादाम, 1 कटोरी काजू और चिरौंजी। इसे भी मैं मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करूँगी। जैसे ये रोस्ट होने लगेगा, एक तो इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज होने लगेगा। इसी में ऐड कर दूँगी मैं गुलाब की पत्तियाँ। इससे जो ड्रिंक का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने ताज़ी गुलाब की पत्तियाँ ली हैं। यहाँ पर मैंने 5 फूलों की पत्तियाँ ली हैं। तो इसे भी मैं रोस्ट होने दूँगी। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर मैं फ्लेम को बंद कर रही हूँ और इसे फ़िलहाल मैं साइड में रख रही हूँ। दूसरी साइड मैंने यहाँ पर एक बर्तन में लिया है फुल क्रीम दूध। मैंने यहाँ 4 ग्लास दूध लिया है। इसी में ऐड कर रही हूँ मैं चीनी। चीनी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। मैंने यहाँ 5 टीस्पून चीनी ली है और इसी में ऐड कर रही हूँ मैं केसर के धागे। इन सारी चीज़ों को मैं एक बॉयल आने तक पकने दूंगी। यहाँ पर फ्लेम को मैं लो रख रही हूँ। दूसरी साइड ये देखिए जो सौंफ वाला मसाला हमने रेडी किया है उसका मैं पीस कर पाउडर बनाऊंगी। ये देखिए सौंफ के मसाले का पाउडर बनकर रेडी है। तो इस पाउडर को मैं रख लूँगी एक अलग बर्तन में।
इसी मिक्सी के जार में मैं डाल दूंगी आधे ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि यहाँ पर मैं जो ड्रिंक का मसाला है उसे दो तरीके से रेडी कर रही हूँ, तो इसीलिए मिक्सी में मैं आधे ड्राई फ्रूट्स को ही डालूंगी और आधे ड्राई फ्रूट्स को बचाकर अलग रखूंगी। और ये देखिए, इसको भी मैं पीस कर इसका पाउडर बनाऊंगी। दूसरी साइड मैंने यहाँ पर जो भी सौंफ वाला मसाला पीसा है उसे मैं छन्नी से छान लूँगी, ताकि जो मोटा मसाला है वो अलग हो जाए और बारीक मसाला पाउडर अलग हो जाए। ये देखिए, इसमें ये जो मोटा मसाला निकला है उसे मैंने अलग कर दिया है और नीचे बिल्कुल बारीक पाउडर है, ये छन चुका है। जो मोटा मसाला है इसे आप सब्जियों में भी यूज़ कर सकते हैं और ये जो बारीक पाउडर है इसे मैं ड्रिंक के लिए यूज़ करूँगी, तो इसे मैं फ़िलहाल साइड में रख रही हूँ। और ये देखिए, काजू वाला पाउडर भी बनकर रेडी है, तो इसे मैं पलट लूँगी। उसी मिक्सी के जार में बाकी के बचे हुए ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसी में डाल दूँगी मैं दूध। मैंने यहाँ आधा कप इसमें दूध डाल रही हूँ और इसको मैं पीस कर इसका पेस्ट रेडी करूँगी। दूध यहाँ पर पका हुआ है और ठंडा है। यहाँ पर मैंने एक बर्तन में जो ड्राई फ्रूट्स वाला पाउडर है उसे डाल दिया है और उसी में ऐड कर रही हूँ मैं आधा सौंफ वाला पाउडर और इन दोनों ही चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो चुकी हैं। तो ये हमारा ड्रिंक का पाउडर रेडी है। तो इसे मैं अलग बाउल में पलट लूँगी। आप इसे स्टोर कर सकते हैं। इसके लिए आप एयर टाइट कंटेनर में इसे रखें और आप इसे 10 दिन तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। दूसरी साइड ये देखिए, जो ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट था वो भी पिसकर रेडी है। इसे मैंने बिल्कुल बारीक पीसा है, तो इसे मैं फ़िलहाल साइड में रख रही हूँ। अब जो ये हमारा ड्राई फ्रूट्स का मसाला था इसकी मैं थोड़ी सी गार्निशिंग कर दूंगी। इसके लिए मैं यहाँ पर गुलाब की पत्तियों के इसके ऊपर डाल रही हूँ और ये हमारा ड्राई पाउडर रेडी है। तो इसे मैं फ़िलहाल साइड में रख देती हूँ क्योंकि इसका यूटिलाइज़ नहीं है। दूध में भी देखिए एक बॉयल आ चुका है। तो यहाँ पर मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी और दूध को मैं ठंडा होने दूंगी। जब दूध हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब मैं इसे यूज़ करूँगी। दूध ठंडा हो चुका है तो इसमें डाल रही हूँ मैं बचा हुआ सौंफ वाला मसाला। इसे मैंने मिक्स कर दिया और इसी में डाल दूँगी मैं ड्राई फ्रूट्स वाला पेस्ट और इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर दूंगी। और इसे आप फ्रिज में रखकर ठंडा करें और ठंडा होने के बाद इस ड्रिंक को आप इंजॉय करें। रेसिपी पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।